हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। लास्ट एपिसोड की शुरुआत में तेज बारिश हो रही होती जिसकी वजह से लिंताओ के वार्ड की तेज हवा चलने की वजह से खिड़की खुलती है और हवा के कारण ही एक फ्लावर पॉट नीचे गिर जाता है। इस शोर की वजह से लिंताओ और यिलान की आंख खुल जाती है। यिलान लिंताओ को आवाज देती तो लिंताओ कहता है कि सर फ्लावर पॉट ही नीचे गिरा है। यिलान को इस फूल के लिए बुरा लग रहा होता है तो लिंताओ कहने लगता है कि फूल खिलते हैं और फिर वो मुरझा जाते हैं। यिलान कहती कि हम भी तो यहाँ पर उस दिन का इंतजार कर रहे हैं जब हम सबको गुड बाय कह सकेंगे। आज ही वापस आया होता है तो लिंताओ भी अपनी फैमिली के साथ घर पर डिनर के लिए मौजूद होता है। लिंताओ ये से कहता है कि तुम्हारे आने की वजह से मुझे भी घर पर आने का मौका मिला है। तो ये कहता है कि कैंटीन का खाना बहुत बुरा है, मैं तो मॉम के खाने को बहुत मिस करता हूँ। लिंताओ के डैड कहते हैं कि तुम सब लोग ये फिश जरूर ट्राई करना, एनजी के डैड ने मुझे ये फिश बनाना सिखाई है। अब एनजी जब इस फिश को ट्राई करती तो कहने लगती है कि आपने तो मेरे डैड से भी ज्यादा अच्छी बनाई है। एनजी अब लिंताओ को भी ये टेस्ट करवाती है। ये कहता है कि इस सेमेस्टर के बाद मैं अपना कॉलेज छोड़ रहा हूँ। ये बात सुनकर सब काफी हैरान होते हैं और इससे इसका कारण पूछते हैं। तो ये कहता है कि मैं मेडिकल स्कूल जाना चाहता हूँ। ये कहता है कि मेरा अपना खुद का फैसला है, मैं मेडिकल स्कूल जाकर न्यूरोलॉजी पढ़ना चाहता हूँ और फ्यूचर में एक डॉक्टर बनूंगा, सिर्फ अपने भाई की खातिर नहीं बल्कि उन सभी एएलएस के पेशेंट्स की खातिर। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप मुझे सपोर्ट करेंगे। डैड को ये सुनकर बहुत खुशी होती है, कहते हैं कि अगर तुम वाकई में ये करना चाहते हो तो मैं तुम्हें सपोर्ट करूंगा। डैड कहने लगते हैं कि पहले मैं तुम दोनों को डॉक्टर बनने के लिए बहुत फोर्स किया करता था क्योंकि लिन फैमिली तीन जनरेशन से डॉक्टर बनती आ रही है और हमारी फैमिली को डॉक्टर लिन के तौर पर भी जाना जाता है, इसलिए मैं नहीं चाहता था कि लिन फैमिली का ये ऑनर खत्म हो जाए, इसलिए मैं तुम लोगों की फीलिंग्स को नजरअंदाज करके तुम लोगों को मेडिकल स्कूल जाने के लिए फोर्स किया करता था। मैंने तो कभी ये भी नहीं सोचा कि तुम लोगों के अपने भी कुछ सपने हैं। ये कहते हैं कि डैड हमारी लिन फैमिली चार जनरेशन तक डॉक्टर रहेगी। लिंताओ भी अपने भाई के लिए बहुत ज्यादा खुश होता है। आज लान लिंताओ से बात करते हुए कह रही होती है कि अगर अगर मैं तुम जितनी हाफ भी स्ट्रॉन्ग होती तो आज मैं यूं अकेली ना होती। लिंताओ कहता है कि मैं बिल्कुल भी स्ट्रॉन्ग नहीं हूँ, मैं बस एनजी पर भरोसा करता हूँ। मैं अपने आप से ये कहता रहता हूँ कि अगर एक दिन एनजी ने गिव अप कर दिया तो मैं उसको ब्लेम नहीं कर सकता। यिलान कहते कि क्या तुम वाकई में उसको ब्लेम नहीं करोगे? लिंताओ कहते कि असल में किसी को इल्जाम देने का मतलब ये है कि हम चाहते हैं कि वो हमारे साथ रहे। मैं ये भी चाहता हूँ कि एनजी मुझे कभी छोड़कर ना जाए और ये भी कि वो खुश रहे और एक ऐसी जिंदगी गुजारे जिसमें उस पर कोई भी बर्डन ना हो। मैं वाकई में ही ये चाहता हूँ। अब देखा जाता है कि काफी मौसम गुजर जाते हैं और आज भी एनजी पहले की तरह लिंताओ की टेक केयर कर रही होती है। आज काफी टाइम बाद सूरज निकला होता है तो एनजी विंडो खोल देती है और सनलाइट को देखकर लिंताओ को काफी अच्छा लग रहा होता है। अब लिंताओ की मॉम एनजी से पूछती है कि क्या तुम लोग ट्रिप पर जा रहे हो, तो एनजी कहती है कि हाँ, क्योंकि लिंताओ की बर्थडे आ रही है, इसलिए मैं चाहती हूँ कि मैं लिंताओ को ट्रिप पर लेकर जाऊँ। लिंताओ के डैड कहते हैं कि तुम लोगों को जाना चाहिए, लिंताओ का भी मूड अच्छा हो जाएगा और तुम भी इतने टाइम से कहीं बाहर नहीं गई। अब लिंताओ और एनसी हेशन और चेन के साथ ट्रिप पर आ जाते हैं। एनसी लिंताओ से कहती है कि क्या तुम्हें यहाँ पर आकर अच्छा लग रहा है? तो लिंताओ कहता है कि हाँ। लिंताओ एनसी से कहता है कि चेन कहाँ पर है और इसके साथ ही चेन हेशन से बात कर रहा होता है। चेन हेशन से कह रहा होता है कि मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ और ऐसे ही ये हेशन से बातें कर रहा होता है। ये चेन और एनजी का कोई प्लान होता है। चेन ऐसे ही बातें करता हुआ हेशन को यहाँ से लेकर चला जाता है। एनसी लिंताओ से कहती है कि मैं तुम्हें यहाँ से भी एक अच्छी जगह पर लेकर चलती हूँ। अब एनसी लिंताओ को एक पुराने ट्रेन स्टेशन पर लेकर आती है। लिंताओ ट्रेन स्टेशन का बोर्ड देखकर कहने लगता है कि क्या तुम मुझे ये पुराना ट्रेन स्टेशन दिखाने के लिए यहाँ पर लेकर आई हो? लिंताओ बहुत आहिस्ता आहिस्ता बोल रहा होता है क्योंकि अब इसको बात करने में भी दिक्कत का सामना करना पड़ रहा होता है। एनसी कहती है कि क्या तुम्हें वो दिन याद है जब हमारी पहली बार मुलाकात हुई थी? लिंताओ कहता है कि हाँ, इंटरव्यू के दौरान तुम्हारा फोन बज रहा था। एनसी कहती है कि हाँ, मैं बहुत शौक हो गई थी ये देख कर कि तुम मेरी जगह अचानक से खड़े हो गए हो। लिंताओ कहते कि मैंने इल्जाम इसलिए लिया था कि तुम अपना इंटरव्यू कंटिन्यू कर सको, लेकिन तुम भी इंटरव्यू से भाग आई। एनसी कहती कि अगर मैं भाग कर नहीं आती तो फिर मुझे बॉयफ्रेंड कैसे मिलता। लिंताओ कहता है कि ये हमारी किस्मत थी। एनसी कहती कि मैंने तुमसे कहा था कि मैं तुम्हें लंच पर लेकर जाऊंगी, लेकिन लंच की पेमेंट तुमने की थी। तुमने उस दिन जो कुछ भी मुझसे कहा था वो मुझे बहुत अच्छे से याद है। एनसी कहती कि तुमने कहा था कि तुम्हें अपने उस क्लासमेट से बहुत जलन होती है जिसका होम टाउन पहाड़ी इलाके में है और ये कि तुमने कभी भी स्नो नहीं देखी और तुम स्नो देखना चाहते हो। एनसी लिंताओ के पास बैठ जाती है और कहती है कि मैं तुम्हें गिफ्ट के तौर पर स्नो दूंगी। इसके साथ ही यहाँ पर स्नो होना शुरू हो जाती है। एनजी स्नो में लिंताओ के साथ वॉक कर रही होती है। लिंताओ स्नो को देखकर बहुत खुश होता है। अब एनजी लिंताओ का हाथ ऊपर करती है ताकि ये स्नो को फील कर सके। अब एनजी यहाँ पर अम्ब्रेला खोल लेती है और ये लिंताओ से कहने लगती है कि मैंने तुम्हें ये हैवी स्नो इसलिए दिखाई है कि हम स्नो देख सकते हैं और हम किस्मत के होते हुए भी चमत्कार पैदा कर सकते हैं। ये बात सुनकर लिंताओ इमोशनल हो जाता है। एनजी लिंताओ को हैप्पी बर्थडे बोलती है। लिंताओ एनसी को थैंक्स बोलता है। एनसी भी रोते हुए अपने आप से कह रही होती है कि मैं उम्मीद करती हूँ कि हम दोनों साथ में बूढ़े हों। ऊपर खड़े चैन और हीशन ये स्नो फेंक रहे होते हैं। इन दोनों को देखकर हेशन भी इमोशनल हो गई होती है। चैन से पूछता है कि तुम्हें क्या हुआ है। हेशन कहती है कि अगर मैं भी एक दिन बीमार हो गई तो क्या तुम मेरी भी विश पूरी करोगे। चैन कहता है कि तुम क्या देखना चाहती हो। तो हेशन कहती है कि मैं कभी समुद्र पर नहीं गई, क्या तुम मेरे लिए बीच बना सकते हो। चैन कहते हैं कि मैं तुम्हारे लिए बीच बना सकता हूँ और तुम्हें अपनी जिंदगी भी दे सकता हूँ। ये सुनकर हेशन चैन को हग कर लेती है। अब रात में ये लोग लिंताओ की बर्थडे सेलिब्रेट कर रहे होते हैं। अब ये सारे लिंताओ से विश करने के लिए कहते हैं। लिंताओ कहते हैं कि मेरी सारी विशेस सच हो गई हैं। मैं बस ये कहना चाहता हूँ कि मैं सरवाइव करने की कोशिश करूंगा अपने अपनी फैमिली, फ्रेंड्स और एनजी के लिए। ये सुनकर एनजी मुस्कुराती है। लिंताओ कहता है कि मैं तुम सबसे बहुत प्यार करता हूँ, इसलिए मैं चाहता हूँ कि हम लोग इकट्ठे रहें। तो चैन कहने लगता है कि हम लोग साथ ही हैं और हमेशा साथ रहेंगे। अब ये लोग लिंताओ के साथ मिलकर कैंडल को ब्लो करते हैं। इसके बाद एनसी लिंताओ के साथ आसमान पर सितारे देख रही होती है। लिंताओ एनजी से कहता है कि अगर एक दिन मुझे ट्रैकियोटमी इस्तेमाल करनी पड़ी, ये वो प्रोसीजर होता है जिसमें पेशेंट को आर्टिफिशियल ऑक्सीजन दी जाती है। लिंताओ कहता है कि तुम क्या चाहोगी कि मैं क्या चूज करूं? एनजी कहती है कि जो तुम चाहो, क्योंकि ये सिर्फ तुम ही चूज कर सकते हो, मेरी ड्यूटी तो तुम्हारी चॉइस की रिस्पेक्ट करना है। तो कहता है कि उस दिन मैं बहुत डरा हुआ महसूस करूंगा। एनजी कहती है लेकिन हम कुछ कर नहीं सकते, इस दुनिया में हर किसी को ही एक दिन गुड बाय कहना है। लिंताओ कहता है कि तुम ठीक कह रही हो, डर से कुछ भी बदलता नहीं है और ना ही कुछ सॉल्व होता है। एनजी कहती है कि ये बीमारी हमारी बदकिस्मती है, लेकिन इस दुनिया में और भी बहुत सारे लोगों के साथ बहुत बुरी चीजें होती हैं, लेकिन बहुत सारे लोग इस तरह की चीजों की वजह से गिव अप नहीं करते और तमाम मुश्किलात के बावजूद भी अपनी जिंदगी जीते हैं बहादुरी के साथ। लिंताओ कहता है कि तुमने मुझे बहादुर बनाया है। एनसी कहती है क्योंकि तुमने ही मुझे हिम्मत दी है। एनसी लिंताओ से कहती है कि हम डरेंगे नहीं और एक साथ अच्छे से जिंदगी गुजारेंगे। अगर एक दिन तुम मुझे छोड़कर चले भी गए तो तुमने जो मुझे प्यार दिया है मैं उसके साथ अपनी लाइफ कंटिन्यू करूंगी। अब यहाँ पर वाकई में ही स्नो फॉलिंग शुरू हो जाती है। ये देखकर एनजी लिंताओ से कहती है कि ये स्नो हेवन से गिफ्ट है। आज दोंगयन यूनिवर्सिटी ऑफ टेक्नोलॉजी की थर्टी सिक्स एनिवर्सरी होती है और यहाँ पर लिंताओ को स्पीच देने के लिए इनवाइट किया जाता है। लिंताओ कहता है कि आज मैं अपनी स्पीच में अपनी लाइफ के बारे में बात करने वाला हूँ। लिंताओ सबको बताने लगता है कि कैसे आहिस्ता आहिस्ता इसकी सारी बॉडी इस बीमारी की वजह से पैरालाइज हो गई। लिंताओ कहता है कि मैं सबसे स्ट्रांग नहीं हूँ, लेकिन मैं बहुत लकी हूँ क्योंकि मैंने इस बीमारी की वजह से इस दुनिया में मौजूद काइंडनेस और प्यार को महसूस किया है। लिंताओ कहता है कि मेरे फ्रेंड्स और फैमिली ने मिलकर मेरे लिए इस चमत्कार को पॉसिबल बनाया है। लिंताओ की स्पीच सुनते हुए सभी लोग रो रहे होते हैं। लिंताओ बताने लगता है कि मेरे डैड एक बहुत अच्छे हार्ट सर्जन हैं और मेरी मॉम हेड नर्स हैं। मेरे पेरेंट्स ने बीस साल तक मेडिकल सर्विसेज में काम किया है, लेकिन जैसे ही मैं बीमार हुआ तो मेरे पेरेंट्स ने अपनी जॉब्स छोड़ दी। अब मेरे डैड ए एल एस की ड्रग डेवलपमेंट के काम में मसरूफ हैं और मेरी मॉम नर्सिंग होम में केयर गिवर्स और फैमिलीज को ट्रेन करती हैं। लिंताओ एक एक करके सबके बारे में बता रहा होता है कि उन्होंने ए एल एस के पेशेंट्स के लिए क्या क्या किया है। लिंताओ कहने लगता है कि मेरे लीडर मिस्टर वे और दोंगयोन मिलकर ए एल एस के पेशेंट्स के लिए एक स्मार्ट व्हील चेयर डिजाइन कर रहे हैं। लिंताओ कहता है कि जिंदगी छोटी हो या बड़ी, एक ना एक दिन इसको खत्म हो जाना है, इसीलिए हम इस जिंदगी को बगैर किसी मकसद के नहीं जी सकते। लिंताओ कहता है कि जब तक हम जिंदा हैं हमसे प्यार करने के लिए लोग मौजूद हैं और यही प्यार हमें जिंदा रखता है। लिंताओ कहता है कि मैं अपनी स्पीच का लास्ट पार्ट अपनी लवर एनजी को डेडिकेट करना चाहता हूँ। लिंताओ कहता है कि तुम्हारी वजह से मुझे अंधेरे में रोशनी दिखाई दी है, तुमसे मिलना मेरी जिंदगी की सबसे लकी चीज है। लिंताओ कहता है कि मैं जानता हूँ कि प्यार मौत के खिलाफ नहीं लड़ सकता, लेकिन अगर अभी भी मेरे पास वक्त है मैं हमेशा तुम्हारे लिए मौजूद रहूंगा। ये सुनकर एनजी इमोशनल हो जाती है। सभी लोग लेंताओ के लिए तालियां बजाने लगते हैं। लेंताओ मुस्कुराते हुए एनजी को ही देख रहा होता है। इन दोनों को आज एक दूसरे को देखकर वो सारा टाइम याद आ रहा होता है जब इन्होंने एक दूसरे को डेट करना शुरू किया था। अब फिर से ट्रिप का टाइम ही दिखाया जाता है। एनजी लेंताओ के थंब पर लिपस्टिक लगाकर इसको पेपर पर लगाती है और फिर अपनी फिंगर लगाकर इस पेपर पर हार्ट शेप बनाती है। ये लेंताओ को दिखाकर बहुत खुश हो रही होती है, पूछने लगती है कि तुम्हारी तीसरी विश क्या है। लेंताओ कहता है कि मैं एनजी के साथ हमेशा रहना चाहता हूँ। एनजी अब इस पेपर पर लिखती है कि लिंदा और एनजी हमेशा एक साथ रहेंगे। एनजी ये लिखकर यहीं ट्रेन स्टेशन पर इस पेपर को लटका देती है। अब दो साल बाद का दिखाया जाता है। एनजी घर पर आकर लेंताओ को बुला रही होती है और लेंताओ को घर पर ही ट्रैकियोटमी लगी होती है। इसी रूम में लेंताओ की इन सब के साथ पिक्चर्स भी पड़ी होती हैं। इसी मोमेंट पर यह ड्रामा खत्म हो जाता है। मुझे उम्मीद है कि आपको इस ड्रामा की एक्सप्लेनेशन पसंद आई होगी। आपको ये ड्रामा कैसा लगा कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। इसी तरह के इंटरेस्टिंग ड्रामास देखने के लिए स्टे कनेक्टेड।